नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में। कुछ महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिली है, एक बार पूरा आप जरूर सुनिएगा वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए आप लोग, शपथ पत्र कैसे बनवाना आपको है और स्व घोषणा पत्र, उसका प्रारूप प्राप्त हुआ है, ग्रुप में भी शेयर कर दिया गया है। अगर आपने देखा हो तो भी ठीक है, ना देखा हो तो आप प्लीज़ एक बार देख लीजिए। और जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स बनवाने हैं, जैसे स्व घोषणा पत्र, तो ये आप अपने संबंधित ज़िले में, जो ज़िला आपको अलाट हुआ है उसी ज़िले में सीएमओ ऑफिस पर जाएंगे, वहीं से बनेगा। मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना आपको है, मान लीजिए आप संविदा कर्मी बहन हैं तो आप जहाँ पर ड्यूटी कर रही हैं, कार्यरत हैं, वहाँ पर न बनवाएं, जो ज़िला आपको अलाट हुआ है वहीं से तुरंत बन जाएगा आपका। शपथ पत्र है तो ये भी आप अपने उसी ज़िले के, जो ज़िला आपको अलाट हुआ रहेगा उसी ज़िले के सीएमओ सर के नाम से आपको बनवाना होगा, लिखवाना होगा। एक बार प्रारूप देख लीजिए, उसके बाद आगे कुछ और भी महत्वपूर्ण जानकारी है, जैसे आपको सेंटर का पता कैसे चलेगा, पोस्टिंग का, ज्वाइनिंग कितने दिन के भीतर कर लेनी है, रिजाइन अगर आपने ना दिया हो तो रिजाइन आपको कब देना चाहिए, साथ में कुछ और भी महत्वपूर्ण जानकारी है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए प्रारूप, ये किसी का बना होगा तो बस जानकारी पर्पज़ से आप सभी को दिखाना चाहते हैं ताकि आप सभी को एक आइडिया लग पाए कि किस तरह से आपको बनवाना है शपथ पत्र। बाकी आप अपने सीएमओ, जो जिला आपको अलाट हुआ है उस ज़िले के सीएमओ ऑफिस जाएंगे, वहाँ से आपको सब कुछ पता चल जाना है। और ये जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको अतिरिक्त बनवाने हैं, जैसे आप कल जाएंगे ज्वाइनिंग लेटर लेने के लिए, कुछ डॉक्यूमेंट्स तो आपके कल बन जाएंगे, आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलने से पहले पहले कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके तुरंत वहीं पे तैयार हो जाएंगे। कुछ डॉक्यूमेंट्स जो आपको बनवा करके देना है, जैसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, एक जो प्रारूप है पीडीएफ वाला, वो पीडीएफ ग्रुप में शेयर किया गया है। बाकी अगर आपके पास ना हो, हो तो फिर से आपको भेज देंगे या ग्रुप से आप ले लीजिएगा। तो उसी प्रारूप पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट उसी प्रारूप पे आप बनवा लीजिएगा। दो राजपत्रित अधिकारियों से भी लिखवाना है और एक जो संस्था से लिखवाना है, अगर आपके पास पहले का बना हो तो आप वो लेकर के जा सकते हैं। मतलब अभी आपको Joining letter लेने जाने के लिए इन सभी डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता इस तरह से नहीं कि आप नहीं लेकर जाएंगे तो आपको Joining letter नहीं मिलेगा। अगर आपके पास हो तो आप लेकर के जा सकते हैं, ना हो तो आपके पास जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, ऐसे तो आप देखेंगे बिल्कुल स्पष्ट बोला गया है कि केवल आपको एडमिट कार्ड और आधार कार्ड लेकर के जाना है। कुछ ज़िले के सीएमओ से, ये सीएमओ ऑफिस से ये बताया गया है कि नहीं आप बाकी के भी डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के आना है। तो उस स्थिति में आपको बता रहे थे कि आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स हो अभी टेंथ के, ट्वेल्थ के, डिप्लोमा, आपका सर्टिफिकेट, रजिस्ट्रेशन, अनुभव हो तो अनुभव का, कास्ट हो तो कास्ट का, इसके अलावा आपका E W S, E W S का, यानी जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल हों वो आप लेकर के जाइए, उसकी फ़ोटोकॉपी और फोटो हो गया आपका। और जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास अभी ना हो, बनवाने हो तो आप बाद में बनवा करके दे सकते हैं, उसकी वजह से आपको कोई दिक्कत नहीं होनी है। ये आप देख सकते हैं दस रुपये के स्टम्प पेपर पे। अब तो आप देखेंगे वो ऑनलाइन वाला बनने लगा है, एक ऑनलाइन का बनता है, अगर आप लोगों ने देखा हो तो उस तरह से आपको बनवाना होगा। जैसे यहाँ पर आगे देख लीजिए इस प्रकार से, और यहाँ पर शपथ पत्र, आपका नाम, आपके हस्बैंड का नाम या पिता का नाम, विवाहित हो तो हस्बैंड का नाम, यहाँ पर निवासी हो गया आपका, नीचे इस प्रकार से यहाँ पर किस भर्ती से आप संबंधित है, यहाँ पर कि आपके विरुद्ध विभाग में चयन से संबंध में कोई भी माननीय कोई भी बात माननीय न्यायालय में लंबित नहीं है, सभी डॉक्यूमेंट्स आपके सही हैं या सभी डॉक्यूमेंट्स सही हैं, उसका एक आपको घोषणा पत्र बना करके देना है, ठीक है। शपथ पत्र तो इसी चीज़ का आपको बना करके देना था। डॉक्यूमेंट्स आपके सही हैं या फिर आपके जो पति हैं उनके एक से अधिक जीवित पत्नियां नहीं हैं, उसका भी आपको घोषणा पत्र बना करके देना है। शपथ पत्र आपको इसी का बना करके देना है, ठीक है। नोटरी कह लीजिए, शपथ पत्र कह लीजिए, एफिडेविट कह लीजिए। तो एक तो ये हो गया। अब आप यहाँ पर देख लीजिए, बहुत सारी जानकारियाँ हमें आप लोगों के माध्यम से भी पता चलती हैं। ये शपथ पत्र भी, ये घोषणा पत्र भी आप में से ही किसी के द्वारा शेयर किया गया होगा, तो फिर हमारे माध्यम, फिर आपके माध्यम से, फिर उसके बाद हमारे पास आया, हमारे माध्यम से बाकी लोगों के पास पहुँच रहा है, या फिर आप लोगों के द्वारा भी ग्रुपों में शेयर किया गया होगा। तो इसी तरह से सब लोग आपस में एक दूसरे की मदद करते हैं, एक परिवार की तरह हम लोग, तो सबकी हेल्प हो जाती है। अभी देखिए बहुत कई मतलब बड़ी संख्या में बहनें विभाग पहुँची हुई हैं कि कौन सा ज़िला अलॉट हुआ है उनको पता नहीं चल पा रहा है। आप लोगों की ज्वाइनिंग में कोई दिक्कत नहीं हो रही है। ये संबंधित ज़िले के सीएमओ कार्यालय या सीएमओ सर की जिम्मेदारी है कि आपको नियुक्ति पत्र मिलना है, चाहे आपको फ़ोन कॉल करके बताएं, मैसेज करके बताएं, चाहे पीडीएफ जारी करके बताएं, लेकिन उनको बताना होगा। और अगर फिर भी आपको दिक्कत हो रही है, जैसे कुछ ज़िले की पीडीएफ अधूरी है, फिर भी अगर आपको दिक्कत हो रही है कि हमें अपना ज़िला नहीं मिल पाया या हमें कौन सा ज़िला मिला है, माफ़ी चाहूँगा, हमें कौन सा ज़िला मिला है पता नहीं चल पाया, तो उस स्थिति में आप विभाग से भी पता कर सकते हैं। और ये चीज़ें आपको आज क्लियर हो जानी है सभी को। और एक देखिए, जैसे कुछ ज़िलों में क्या हुआ था कि प्रेफरेंस ज़्यादा आ गए थे सीटों के मुकाबले। मान लीजिए कहीं पर 200 ही सीटें हैं, सपोज that लखनऊ में देखेंगे तो प्रेफरेंस काफ़ी ज़्यादा, लगभग दो गुने के आसपास आ गए थे। तो वहाँ पर जिनकी मेरिट हाई थी उनको मिला अपना ज़िला, बाकी लोगों को कोई अदर ज़िला, कोई दूर का ज़िला दे दिया गया। इसी तरह से कुछ ज़िलों में क्या हुआ था, जहाँ पर सीटें पर्याप्त थी तो वहाँ पर सभी को लगभग अपना ज़िला मिल गया। कुछ ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर लगभग नहीं सबको मिल गया अपना ज़िला, ऐसी भी जानकारी आप लोगों से प्राप्त हो रही है। कुछ ज़िलों का हमने भी पता किया था तो वहाँ पे लगभग नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा लोगों को अपना ज़िला मिल गया है फर्स्ट प्रेफरेंस का। कहीं कहीं पर सेकंड थर्ड का, कहीं कहीं पर महत्वाकांक्षी या बुंदेलखंड का दे दिए हैं। महत्वाकांक्षी या बुंदेलखंड के जो ज़िले हैं वहाँ पे लगभग सभी को मिल गया है अपना मनपसंद ज़िला। अभी आपको जो भी ज़िला मिल गया हो आप उस ज़िले में जाकर के ज्वाइनिंग करिए। आगे जो है ट्रांसफ़र के लिए भी प्रक्रिया होगी, उसके लिए भी हम लोग कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे। म्यूचुअल ट्रांसफ़र होता है। ये देख लीजिए स्व घोषणा पत्र का प्रारूप, आपका नाम हो गया, पुत्री या फिर पत्नी, आगे यहाँ पर देखेंगे, घोषणा करती हूँ कि मुझे केंद्र सरकार या संघ सरकार या किसी राज्य सरकार या किसी अन्य स्थानीय प्राधिकारी के स्वामित्वाधीन स्वामित्वाधीन या नियंत्रणाधीन किसी निगत या निकाय द्वारा सेवा से निष्कासित नहीं किया गया है। इसके अलावा फर्जी प्रमाण पत्र हमारे नहीं है, ठीक है। तो जो भी उसमें जो आपने नोटिस देखी होगी विभाग विभाग वाली कि उसमें आपको स्व घोषणा पत्र कहाँ कहाँ किसके लिए बनवा करके देना, और एक स्व घोषणा पत्र और भी है कि आपके पति के एक से अधिक पत्नियाँ नहीं हैं, इस प्रकार से। तो एक तो आपका वो भी हो जाएगा। तो ये सभी आपके जिला सीएमओ से बन जाएंगे, जो जिला आपको अलाट हुआ है। केवल कैरेक्टर सर्टिफिकेट को छोड़ दीजिए आप और एक एफिडेविट को, बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं सभी आपके सीएमओ से बन जाएंगे। और इतना ही नहीं, जैसे कल आप जाएंगे Joining letter लेने के लिए तो कल ही आपका बन जाएगा। हमें जहाँ तक लग रहा है कुछ ज़िलों में तो बनाया भी जा रहा है, कुछ ज़िलों में मेडिकल सर्टिफिकेट कुछ बहनों के बना भी दिए गए हैं, तो हो सकता है कि आपके ज़िले में भी बना दिया जाए, ठीक है। ये पूरा प्रारूप हो गया स्व घोषणा पत्र का। इसी तरह से एक दो प्रारूप आपको और मिलेगा। आगे देखिए यहाँ पर आपको कितने दिन के अंदर ज्वाइनिंग ले लेनी होगी, तो तीस दिन का आपको समय मिलता है, अधिकतम तीस दिन का। तीस दिन के अंदर आपको हर हाल में ज्वाइनिंग ले लेनी होगी। जैसे कुछ बहनें ऐसी है ना, हम इससे पहले भी बता रहे थे सुबह वाले वीडियो में कि वो हो सकता है कि किसी कारणवश वो न ले पाए अपना Joining letter या फिर तुरंत ज्वाइनिंग न कर पाए, तो Joining letter भी उनका मिल जाएगा और ज्वाइनिंग करने के लिए उनको समय भी मिल जाएगा। इसके लिए आपको अपने संबंधित ज़िले के सीएमओ सर से बात कर लेनी होगी। और सेकेंड चीज़ यहाँ पर सेंटर का अलाटमेंट, तो आपके Joining letter मिलने के साथ हो सकता है ऐसा, क्योंकि बिल्कुल कन्फर्म नहीं पता चल पाया है, लेकिन ऐसा ये ऐसी जानकारी भी प्राप्त हो रही है कि सेंटर का भी आपको पता चल जाए। हालांकि पोस्टिंग तो आपके ज़िले स्तर से ही होती है, तो हो सकता है कि ये प्रक्रिया भी कर ली गई हो, पता नहीं चल पाया है उस चीज़ का। तो हो सकता है कि आपको इसी समय आपको ये भी पता चल जाए कि कौन सा आपको सेंटर, कौन सा ब्लॉक आपको मिला हुआ है। एक सवाल यहाँ पर और है कि जैसे जो संविदा कर्मी बहनें रिजाइन ना दी हो अगर आप, तो जैसे आपको Joining letter मिल गया तो आप रिजाइन दे दीजिए, उसके बाद फिर आप ज्वाइनिंग कर लीजिए। प्रोसेस यही होता है। अगर आप सोचें कि हम ज्वाइनिंग भी इधर कर लें, पोस्टिंग भी कर लें, उसके बाद उधर हम जाएँ रिजाइन देने के लिए, तो वैसे तो देखिए आपका वो संविदा पर जॉब है, अगर कहीं आप सरकारी जॉब पर होते तो आपको दिक्कत होती, लेकिन फिर भी हमारा यही सजेशन आपसे रहेगा कि आप लोग उधर रिजाइन दे लीजिएगा इधर Joining letter मिलने के बाद, और फिर ज्वाइनिंग से पहले पहले आप सभी उधर रिजाइन दे दीजिएगा। और Joining letter मिलने के बाद जब भी आप कार्यभार ग्रहण कर लेंगे उसी तिथि से आपका वेतन सैलरी, आपकी जो ड्यूटी है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारे तरफ से, ढेर सारी शुभकामनाएं, और आगे की जो भी जैसी भी जानकारी मिलती रहेगी आप सभी को अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।